एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं vlookup maharaj के नए वीडियो में। और आज के वीडियो में आप लोगों के सामने रखना चाहूंगा कॉम्बिनेशन बेस्ड एग्जांपल और सॉल्यूशन, जिसमें बात करेंगे सबसे पहले vlookup plus transpose, उसके बाद vlookup with conditional formatting, और साथ ही रखना चाहूंगा vlookup का कॉम्बिनेशन Hyperlink के साथ। तो वीडियो में लेकर चलता हूं आगे और ये तीनों प्रॉब्लम और उसका सॉल्यूशन आपके सामने ये रहा एक एक करके। इनिशिएटिव लिया है, क्या हुआ ब्रह्मांड। <laughs> vlookup maharaj का पहला प्रॉब्लम और उसका सॉल्यूशन लेकर आपके सामने हाजिर हूं। और मैं ये उम्मीद कर सकता हूं कि जब तक मैं ये सॉल्यूशन आपको बताऊं उससे पहले आप ये अटेम्प्ट कर चुके होंगे और सही सॉल्यूशन ला चुके होंगे। जैसे कि आप लोगों के सामने ये टेबल एरे है और इस टेबल एरे को अगर आप ध्यान से देखें और इसका ओरिएंटेशन पहले देखें, टेबल का ओरिएंटेशन इधर जहां पे मुझे आउटपुट चाहिए उसका ओरिएंटेशन देखें तो आपको समझ में आएगा कि जिस तरीके से आप लोगों को vlookup मैंने सिखाया था, तो मैंने बोला था आपसे कि जो लुकअप वैल्यू है वो टेबल एरे के लेफ्ट मोस्ट कॉलम और you can say first column में होना चाहिए। क्या है आंसर? है नहीं। लेकिन कंडीशन यहां पे यह है कि सवाल मैंने मतलब इंटरव्यूअर ने आपसे पूछा है, तो सामने वाला जो है जिसने आपसे सवाल पूछा है वो ये एक्सपेक्ट करके चल रहा है कि या उसका कंस्ट्रेंट है ये कि आप उसके डेटा सेट को मैनिपुलेशन या ऑल्ट्रेशन नहीं कर सकते। अरे बात समझ में, जो भी ऑल्ट्रेशन आपको करना है वो आप अपने फॉर्मूला में करो। तो यहां पे इसके टेबल को तो छेड़ नहीं सकते, तो अपने फॉर्मूला में ऑल्ट्रेशन कर देना चाहिए। तो यहां पे मैं आपके लिए सॉल्यूशन रख रहा हूं और आप सॉल्यूशन कर चुके होंगे इस बात की उम्मीद मैं कर सकता हूं। ये रहा vlookup, सबसे पहले लुकअप वैल्यू ये रहा, कॉमा इधर से फ्रिज कर दिया, टेबल एरे मैं ओरिएंटेशन ही बदल दूं तो vlookup को कंबाइन करने जा रहा हूं ट्रांसपोज के साथ। ट्रांसपोज करके अगर मैं डेटा सेट ही इनका बदल दूं तो आपने इसके डेटा सेट को नहीं छेड़ा, आपने अपने जहां पे आउटपुट अप्लाई कर रहे हैं वहां पे ऑल्ट्रेशन किया है। कॉमा कॉलम का इंडेक्स नंबर, तो यहां पे आप मैनुअल भी पास कर सकते हैं दो तीन चार करके, लेकिन उससे बेहतर आप मैच पास करें। मैच को चाहिए होगा लुकअप वैल्यू, ये रहा लुकअप वैल्यू, इसमें फ्रिज करते हुए रो को, कॉमा लुकअप एरे यहां से पास करते हुए, comma zero exact match, comma range lookup मतलब vlookup वाला एग्जैक्ट मैच, ब्रैकेट बंद, और यहां पे एंटर प्रेस नहीं, control plus shift plus enter के साथ आपके सामने सॉल्यूशन होगा। और यहां पे इधर भी कॉपी कर दिया जाए, कंट्रोल are और कंट्रोल डी, ये रहा सॉल्यूशन आपके सामने। अब इस एग्जांपल को देखिए, यहां पे लेवल बेस्ड थ्रेशोल्ड दिए गए हैं। ये रहे मेरे पास लेवल्स और उसके थ्रेशोल्ड यहां पे रखे गए हैं, और जो भी ये थ्रेशोल्ड यहां पे दिए गए हैं उससे कम जितने भी होंगे इन इनके, ठीक है, उससे लेस देन वो जो है वैल्यू ये हाईलाइट हो जाना चाहिए, मतलब उस वैल्यू का रो हाईलाइट हो जाना चाहिए। दैट मींस यहां पे मुझे कॉम्बिनेशन करने की इजाजत दे रहा है ये vlookup के साथ कंडीशनल फॉर्मेटिंग को यूज करने के लिए कह रहा है। तो कंडीशनल फॉर्मेटिंग यूज करने के लिए पहले तो डेटा सेट को क्या कर दिया जाएगा, सेलेक्ट। आपने डेटा सेलेक्ट कर लिया और सेलेक्ट कर देने के बाद चलते हैं अपने कंडीशनल फॉर्मेटिंग में, new rule, use a formula to determine which cells to format में जाके यहां पे कंडीशन पास करेंगे। अगर यहां पे इक्वल टू यदि इस सेल की वैल्यू इसमें से इसका रो जो है अनफ्रीज करते हुए लेस देन किसके हो जाए, लेस देन हो जाए यहां पे V lookup less than V lookup के। vlookup में लुकअप वैल्यू कौन, लुकअप वैल्यू आपका रैंक, लुकअप एरे कौन, ये रहा lookup array, comma two comma zero, देख लीजिए ब्रैकेट बंद। और यहां पे आपको ये जो बी फाइव है इसमें से भी नीचे की तरफ जाना है तो हमें इसके रो के आगे से डॉलर को हटाते हुए फॉर्मेट में जाएंगे और यहां पे फिल कलर में कलर फिल करते हुए ओके बटन प्रेस, और यहां से भी ओके बटन प्रेस करेंगे तो आउटपुट क्या आएगा, जहां जहां ये थ्रेशोल्ड मैच हो रहा होगा दैट मींस ये जो वैल्यू है इन थ्रेशोल्ड के वैल्यू से जहां जहां जिनके लेवल के सामने कम होगा उसको ये हाईलाइट कर देगा, ओके बटन प्रेस, और ये रहा आपके सामने आउटपुट। ठीक है, आपने ये जो कंडीशनल फॉर्मेटिंग अप्लाई किया है वो इस थ्रेशोल्ड के बेस पे इस डेटा सेट को उसने हाईलाइट कर रखा है। अगर आप गौर करें पार्टनर्स यहां पे लिखा हुआ है बट इसने पार्टनर्स को हाईलाइट यहां पे नहीं किया क्योंकि ये पार्टनर्स का थ्रेशोल्ड 40 से कम पे लगा रखा है आपने, जबकि यहां पे 80 की बात कर रहा है, है ना। यहीं पे अगर मैं 39 कर दूं तो हो गया हाईलाइट। अब इस एग्जांपल में देखिए यहां पे ऑर्गेनाइजेशन का नाम रखे हुए हैं और उसका कॉरेस्पॉन्डिंग जो वेबसाइट है ये रहा, वो भी रखा गया है। और यहां पे हम चाहते हैं कि इस ड्रॉप डाउन लिस्ट में से जो भी मैं नाम सेलेक्ट करूं उसका यूआरएल इसमें से एक्सट्रैक्ट करके यहां ला दे, और साथ के साथ यहां पे एज अ डिस्प्ले की बात करूं, डिस्प्ले में इस ऑर्गेनाइजेशन का नाम ही आए, लेकिन जब उस पर क्लिक करूं तो उस यूआरएल पे ये रीडायरेक्ट कर दे। उसके लिए मैं यहां पे कंबाइन करने जा रहा हूं Hyperlink के साथ vlookup का कॉम्बिनेशन। मैं पास कर रहा हूं पहले Hyperlink. Hyperlink को चाहिए होता है लिंक का लोकेशन, तो लिंक का लोकेशन पास करने के लिए मैं पास कर दूंगा vlookup. देख लीजिए लुकअप वैल्यू ये रहा innozant, लुकअप एरे मिल जाएगा इसको बहुत ही आसानी से, कॉमा और कॉलम का इंडेक्स नंबर 2, 0 ब्रैकेट बंद, कॉमा, और यहां पे मांग रहा है फ्रेंडली नेम, तो फ्रेंडली नेम में मैं वही नाम पास कर दूं तो डिस्प्ले में यही डिस्प्ले होगा, लेकिन जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो रीडायरेक्ट करके लेके जाएगा इसके यूआरएल पे। ये आपके सामने, आपने यहां से सेलेक्ट करना है innozant, तो वहां पे innozant डिस्प्ले, गूगल तो गूगल, और यूट्यूब तो यूट्यूब, और यहां पे मैं innozant पे क्लिक करूं और यहां पे ये डिस्प्ले हो जाने के बाद इस पे क्लिक करूं, ये मुझे रीडायरेक्ट करके कहां लेके जाएगा, उसी यूआरएल पे लेके जाएगा। ये रहा www.innozant.com पे ये मुझे रीडायरेक्ट कर रहा होगा, रीडायरेक्ट कर नहीं रहा होगा, रीडायरेक्ट कर दिया होगा। ये रहा आपके सामने innozant का वेबसाइट, ये रहा डिस्प्ले में आपके सामने है सब कुछ। तो इस तरीके से मैंने आप लोगों के सामने vlookup का कॉम्बिनेशन बेस्ड एग्जांपल रखने की कोशिश की और उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये प्रॉब्लम और उसका सॉल्यूशन इफेक्टिव लगा होगा और आपने खुद भी अटेम्प्ट करने की कोशिश या तो कर ली होगी या आपने इसका सॉल्यूशन भी कर लिया होगा साथ के साथ। और अब आज का वीडियो मैं इस एंडिंग नोट के साथ समाप्त करना चाहता हूं। भले ही आज अच्छे पैकेज की नहीं, एक बहुत ही छोटी सी सैलरी से शुरुआत हुई, लेकिन अगर सोच या ख्वाब पैकेज का है तो पूरा होगा। बस शुरुआत जो है वो आपको आज से करना होगा, वो आपने कर लिया है तो फिर आगे क्या, अब तो बस अपने अंदर स्किल्स जोड़ते जाना है। और ये जो पैकेज है 5, 10, 15, 20 नहीं, उससे कई ज्यादा सही वो बढ़ते जाना है। Thank you for your love and support to Innozant channel. Thank you दिल से।